नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं, अब बताइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। चलें, यस सर। क्वेश्चन आंसर की दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस बार मैंने मेरे क्वेश्चन आंसर की बुक को दी बेस्ट बनाया है। चार महीने का कंटिन्यूअस एफर्ट्स इसके अंदर लगे हुए हैं और आप पहले चैप्टर से ये फील कर जाएंगे कि हाँ यार, एक एक क्वेश्चन का आंसर बहुत ही अच्छे से लिखा नहीं गया, प्रिपेयर किया गया है। इसमें जो स्ट्रक्चरल है वो ऐसे करके है कि ग्रुप ऑफ क्वेश्चंस को सेलेक्ट किया गया है और उनके हेडिंग बना के उस हेडिंग के अंदर ही कवर किया गया है। जैसे मान लीजिए एक चैप्टर है, उसमें चार पांच हेडिंग बनते हैं, तो चार पांच हेडिंग से कनेक्टेड जो क्वेश्चंस हैं वो एक सीरीज में रखे गए हैं। एक और बात, हर क्वेश्चन के साथ उसका सोर्स लिखा हुआ है कि ये क्वेश्चन पास्ट एग्जामिनेशन से लिया गया है, या फिर ये आरटीपी का है, या फिर ये एमटीपी का है, या फिर ये आपका लाइक स्टडी मटेरियल से है। और अगर किसी क्वेश्चन पे कोई सोर्स नहीं लिखा हुआ है तो या तो वो खुद का बनाया हुआ क्वेश्चन है या फिर सीएमए या सीएस के जो मॉड्यूल्स हैं उनसे लिया गया है। हर क्वेश्चन इसमें अपने आप में एक बेहतरीन क्वेश्चन है। जो छोटे या निकम्मे से क्वेश्चंस होते हैं ना, उनको हटा दिया गया है। तो एक एक क्वेश्चन को अच्छे से संभाल संभाल कर टू द पॉइंट और जैसा आपको एग्जाम में लिखना चाहिए उस तरह से यहां पर डिजाइन किया गया है। बड़ी बात, जो इसमें हमने लैंग्वेज अपनी रखी है वो स्टडी मटेरियल बेस्ड है लैंग्वेज भी। तो ये क्वेश्चन आंसर की बुक आपके लिए बहुत बहुत काम आने वाली है। और आइए इसके क्वेश्चन आंसर हम आ, करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन आंसर शुरू करने से पहले यहाँ एक खाली पेज दिख रहा है आपको, ये इस पेज पर कुछ लिख लीजिएगा, कोई सा पर भी लिखें, दो पेज खाली हैं यहाँ पर, जौन से मर्जी पेज पर आप लिख सकते हैं कि हम अपने क्वेश्चन का जो आंसर होगा उसे प्रेजेंट कैसे करेंगे, उसके लिए क्या तरीका अपनाया जाए। तो देखिए, यूं तो मैंने पहले भी कई सारे प्रेजेंटेशन टिप्स आपको बना बना कर दिए हैं, पर कम से कम शॉर्ट टू शॉर्ट में आपको प्रेजेंटेशन टिप्स दे रहा हूं ताकि आप उसे रियली अमल में ला सकें, अपने आंसर को लिखते समय आप उसे अप्लाई कर सकें। बहुत ही छोटा सा टिप्स है। नंबर एक पर आप सबसे पहले लॉ को डिक्टेट कर दीजिए।
जो भी क्वेश्चन आपके सामने आया है उससे कनेक्टेड जो भी लॉ है, चाहे वो उसका रेफरेंस किसी सेक्शन से लिया गया है, चाहे रेफरेंस किसी रूल से लिया गया है, किसी नोटिफिकेशन से है, किसी सर्कुलर से है, जहां से भी आपने उसका रेफरेंस लिया है वो आप उस रेफरेंस के साथ में यहां पर लिख दीजिए। इसे लिखने के बाद में अब अपने क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन बनता है अपना, वो सॉल्यूशन आप यहां पर दे दीजिए कि इस केस में ऐसे किया जाएगा, बस, और कुछ नहीं करना आपने। लॉ डिक्टेट करना है एंड then अपने क्वेश्चन का सॉल्यूशन दे दीजिए in the light of above stated law, ऐसे करके, ठीक है। ये रूल, ये नियम आप अपना कर चलिए। अब कई सारे क्वेश्चंस को मैं आपसे हाथ से भी सॉल्व करवाऊंगा और कई सारे क्वेश्चंस को आप ऐसे टिक करके भी सॉल्व करेंगे। तो जिन क्वेश्चंस को आप टिक करके भी सॉल्व कर रहे हैं तो वहां भी आप अपने माइंड को ऐसे ट्रेन कीजिएगा कि पहले लॉ, लॉ रिकॉल करना है, लिख नहीं रहे हैं तो रिकॉल करना है, लॉ रिकॉल करना है। लॉ रिकॉल करने के बाद आप आंसर करेंगे। आप डायरेक्ट आंसर पर पहुंचते हैं, लॉ कहीं पीछे छूट जाता है और लैकिंग के चक्कर में आपका आंसर गलत हो जाता है। चाहे कुछ भी हो जाए, पहले उसका पीछे का लॉ क्या है उसको हमने रिकॉल करना है या उसको लिखना है एज द केस में भी, फिर अपने सॉल्यूशन पर आना है। अगर आप इसे फॉलो करते हो तो आप देखेंगे कि एक अलग ही चमत्कारी आपको बेनिफिट्स इसके मिल जाएंगे। यस, मैं ठीक कह रहा हूं। अब बात करते हैं कि ठीक है यार, ये तो हो गया प्रेजेंटेशन टिप्स में, लेकिन हमारे जो क्वेश्चंस आते हैं वो किस-किस तरह के आते हैं। नंबर एक, एक आएगा हमारा जो प्योर, अ, थ्योरी क्वेश्चंस होते हैं ना भाई साहब, वो यहां पर आते हैं। एक आपके आते हैं सर जी जो केस स्टडी टाइप है, बेस्ड क्वेश्चंस होंगे, और तीसरे आपके न्यूमेरिकल। अब <coughs> जो प्योर थ्योरी क्वेश्चंस होते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस भी इनको बोल देते हैं, तो इनमें तो इनके पीछे का जो लॉ है या जो भी है डायरेक्ट आपको लिखना ही होता है, इसमें सॉल्यूशन देने वाली कोई बात नहीं होती है, क्योंकि जो भी है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस हैं। जैसा स्ट्रेट मुंहफट क्वेश्चन वैसा ही मुंहफट जवाब आपको देना है, बात खत्म। जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस आपके होंगे तो उसमें पहले जो उसका कनेक्टेड लॉ है आप वो बताएंगे और उसके बाद उसका आप आंसर यहां पर लिख देंगे कि इस लॉ के बेसिस पर हम अपना ये आंसर लिखने के लिए जा रहे हैं। Very simple. जब न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपका आएगा तो उसमें भी आप यही करेंगे कि पहले आपको यहां पर लॉ डिक्टेट करना है एंड उसके बाद आपको अपना ये सॉल्यूशन यहां पर देना होगा।
अब इसमें दो बातें आ जाती हैं <coughs> कि एक तरीका तो यह है, मान लीजिए ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है आपका और इसमें कई सारी ट्रांजैक्शंस दी हुई हैं कि ट्रांजैक्शन नंबर एक है, दो, तीन, चार, पांच, पांच ट्रांजैक्शंस हैं। तो पांचों ट्रांजैक्शंस का हम कैसे करके चलें, मतलब ये कि पहली ट्रांजैक्शन का लॉ लिखा एंड उसका सॉल्यूशन भी हमने हाथ के हाथ डाल दिया, मतलब जो भी काम हो रहा है साथ साथ हो रहा है, लॉ भी लिखा और उसका सॉल्यूशन भी हमने डाल दिया और अपना जो मेन फाइनल डिजिट आ रही है, क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन के अंदर या तो हम कोई चीज प्लस करते हैं या माइनस करते हैं या उस अमाउंट को जो दिया हुआ है हम लोग इग्नोर करके चलते हैं, है ना। इन तीनों में से कोई एक एक्शन हम लेते हैं। तो जो भी एक्शन हम ले रहे हैं उस एक्शन का जो रिजल्ट आ रहा है वो रिजल्ट अपना यहां पर आ जाएगा, उसके पीछे का लॉ एंड सोल्यूशन। तो ये हो गया ट्रांजैक्शन वाइज आप काम करके चल रहे हैं, ऐसे करके फिर इसका ये आ जाएगा, ये आ जाएगा। एक तरीका तो ये होता है और दूसरा तरीका इसका ये होता है कि जैसे मान लीजिए आपके लिए दी हुई हैं ये, अ, ट्रांजैक्शन नंबर एक, दो, तीन, चार, पांच, ये ट्रांजैक्शन दी हुई हैं। तो आप इनका जो सोल्यूशन है वो तो मेन टेबल में यहां डाल दीजिए कि भाई इसका सोल्यूशन ये जुड़ेगा, घटेगा या इग्नोर होगा, इन सबके सॉल्यूशंस आपने एक एक करके डाल दिए, ठीक है। और फिर आप बनाते हैं यहां वर्किंग नोट, और वर्किंग नोट के अंदर आपको पांचों के पांचों की रीजनिंग करनी होती है, यानी कि उनके पीछे का लॉ लिखना होता है कि आपने जो जोड़ा है, घटाया है या इग्नोर किया है वो क्यों किया है। वर्किंग नोट में एक, दो, तीन, चार, पांच, पांचों के आपने अलग-अलग लॉ को यहां पर डिक्टेट कर दिया, यानी कि, अ, सॉल्यूशन अलग है और लॉ अलग है। तो नॉर्मली आज तक ऐसा ही पढ़ते आए हैं आप, लेकिन सी इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में ये दोनों पैटर्न पर क्वेश्चन आंसर सॉल्व किए गए हैं, दोनों पैटर्न पर। एक ये पैटर्न भी कि ट्रांजैक्शन वाइज आप लॉ और सॉल्यूशन इकट्ठा दीजिए, अलग से वर्किंग नोट बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, या फिर पहले मेन टेबल में सॉल्यूशन दे दीजिए, फिर बाद में इकट्ठे इनके आप, अ, वर्किंग नोट लिख दीजिए। मैं किसे, दोनों ही ठीक है, मैं किसे रिकमेंड करूंगा पहले वाले को, क्योंकि इसमें हमारे समय की बचत होती है और गलती होने के चांसेस शायद ना के बराबर हैं। वो इसलिए क्योंकि हम जब लॉ रिकॉल कर रहे हैं उसी वक्त हम सॉल्यूशन लिख रहे हैं, और जो सॉल्यूशन लिख रहे हैं वो लॉ रिकॉल करके ही सॉल्यूशन लिख रहे हैं। दोनों एक दूसरे से, अ, एक और एक ग्यारह वाली बात है। यहां पहले सॉल्यूशन लिखते हैं, लॉ लिखा नहीं, सिर्फ रिकॉल करना पड़ता है और फिर सॉल्यूशन लिखते हैं, फिर उसी लॉ को दोबारा रिकॉल करके हमें लिखना होता है, तो इसमें समय ज्यादा लग जाता है। तो आप ये वाले मेथड पे काम करके चलेंगे। हालांकि मेरी बुक में भी और सी इंस्टीट्यूट की बुकलेट में दोनों पैटर्न पर अपने क्वेश्चन आंसर, आंसर जो है वो दिए हुए हैं, ठीक। तो ऐसे करके चलेंगे और इन तमाम बातों का जितना भी मैंने लिखा है सबका क्रक्स यही है, लॉ एंड सॉल्यूशन। बस आपको कुछ याद रहे ना रहे, बस ये मेरे शब्द याद रहने चाहिए ऑलवेज, आज से लेकर जब तक आपका पेपर ना हो जाए, law and give the solution, that's it, this is the presentation tips, और कुछ भी नहीं है। बाकी बातें छोटी-छोटी होती हैं कि यार हमें लंबे-लंबे पैराग्राफ अवॉइड करने चाहिए, हैं और हेडिंग्स बनाने चाहिए, वो इसलिए होते हैं ताकि जो आप बताना चाह रहे हो वो एग्जामिनर को ना वो चीज दिख जाए। मतलब वो सिर्फ एक इस तरह से होता है कि वो दिख जाए उसको कि यार क्या आप कहना चाह रहे हो आप। मेरे क्वेश्चन आंसर, अ, की बुक के अंदर जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं या इंपॉर्टेंट लाइंस हैं उनको मैंने बोल्ड किया हुआ है, तो आप इसमें देखेंगे। और हर क्वेश्चन को लिखा नहीं है क्वेश्चन के आंसर को, बल्कि उसे अच्छे से प्रिपेयर किया है बहुत ही सहजता से। ठीक है जी, आइए <coughs> हम एक काम करके चलेंगे, कसम खाइए कि एक या दो क्वेश्चंस मैं लिखूंगा, रजिस्टर बनाइए छोटा सा, मैं लिखूंगा, और एक या दो क्वेश्चंस के जो आंसर हैं, मतलब क्वेश्चन मतलब आंसर, वो आप लिखेंगे। एक दो के मैं लिखूंगा, एक दो के आप लिखेंगे। इससे हमारी राइटिंग स्किल्स अच्छी होंगी, हम लिख पाएंगे। और जिस प्रेजेंटेशन टिप्स को देने की हम बात कर रहे हैं उसी पैटर्न पर लिखने की हम कोशिश करेंगे। एंड <clears throat> आपका हाथ लिखते लिखते ना खुल जाएगा, और उसके बाद टेस्ट अपने, तो जिससे कि आप अपनी पूरे जो एक्सपीरियंस कहिए या एक प्रैक्टिस कीजिए वो आपकी यहाँ पर हो जाएगी। और उसके बाद जब आप मेन एग्जाम देने के लिए जाएंगे तो आपको वो एक नॉर्मल तरीके से ही लगेगा, कोई ज़्यादा आपके ऊपर बर्डन नहीं डालेगा। सी स्टूडेंट में अक्सर राइटिंग प्रैक्टिस की कमी होती है, उनको लॉ तो अच्छे से आता है, कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होते हैं, लेकिन वो लिखने में दिक्कत उनको आ जाती है। ठीक है, तो आप ये दिक्कत नहीं मानेंगे। और आइए देखते हैं क्या लिखा हुआ है। <clears throat> पहला आपका ये चैप्टर है और इसमें इंट्रोडक्शन एंड CONSTITUTION, ये दोनों का इकट्ठा चैप्टर, छोटे छोटे दो थे तो मैंने इकट्ठा इसको बना के दिया है, इंट्रोडक्शन CONSTITUTION. अब देखिए यहां पर जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये है क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट, ये है वन का टू, वन का थ्री, वन का फोर, वन का फाइव, और उसके बाद जब ये दूसरा हेडिंग यहां से शुरू होगा CONSTITUTION, तो फिर सेकंड का फर्स्ट है ना, सेकंड का टू, ऐसे करके मैंने मेरी बुक के अंदर इन चीजों को रखा है इस तरीके से। ठीक है जी, अगला चैप्टर आ जाएगा जैसे कि डेफिनेशंस का है, तो उसमें भी ऐसे टॉपिक वाइज इन चीजों को कवर किया है मैंने। अगला चैप्टर आ जाएगा आपका सप्लाई का, तो सप्लाई में टॉपिक वन पकड़ा है, सेक्शन सेवन सब सेक्शन वन और क्लॉज ए सप्लाई। तो उसमें कितने क्वेश्चंस बनते हैं, फर्स्ट का one two three four five six seven, seven questions इस हेडिंग के अंडर बनते हैं। शेड्यूल वन पर बेस्ड जो क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके यहां पर आ गए। सेकंड का one two three four five six ये आपके यहां पर आ जाते हैं, सेवन एट नाइन ये क्वेश्चंस मालिक यहां पर आ गए अपने, एंड सत्रह क्वेश्चंस इस पर बेस्ड हो गए, उन्नीस क्वेश्चन, हाँ उन्नीस क्वेश्चन इस पर बेस्ड हो गए, एंड उसके बाद में आपका शेड्यूल टू पर बेस्ड। तो ऐसे एवरी चैप्टर को हेडिंग्स में डिवाइड किया हुआ है।
एंड देन उस पर बेस्ड हमने अपने क्वेश्चंस की यहाँ पर बात करी हुई है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। अब बच्चा मेरे आजा, बाकी अब धीरे धीरे सब समझते रहेंगे। हम इसके क्वेश्चंस की शुरुआत कर देते हैं यहाँ पर आकर, ठीक है। तो जो <clears throat> पहला क्वेश्चन हमारे सामने निकल कर आ रहा है यहाँ पर, आ, वो है discuss the concept of GST, ठीक है। एक आम सा क्वेश्चन है, जनरल सा क्वेश्चन है, पर आप इसका आंसर जरा लिखने बैठना, शायद आपके हाथ रुक जाएंगे। तो मैं क्या करूंगा, इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको लिख के दिखाऊंगा। हालांकि एक वेल प्रेजेंटेड तरीके से मैंने मेरी बुक में दिया हुआ है, लेकिन बुक से पढ़ने में और लिखने में अंतर आ जाता है, वरना आप खुद स्टार्ट करके देखिए, आपको शायद इसमें दिक्कत आएगी। तो discuss the concept of GST, तो मैं अगर इसे लिखना शुरू करूं तो यहां पर मैंने मेरा रजिस्टर बना लिया है, ठीक है जी, आप भी अपना रजिस्टर बना लेंगे। और चैप्टर का नाम है हमारा introduction and constitution, introduction and constitution, ठीक है साहब, यस सर। तो इसमें हमारे पहला ही क्वेश्चन है और क्वेश्चन का आंसर हम लिखने के लिए जा रहे हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ जीएसटी पूछा गया है, कॉन्सेप्ट ऑफ जीएसटी। मैं हर चैप्टर से आपको जिस तरह के क्वेश्चंस होंगे, चाहे थ्योरी क्वेश्चंस हो चाहे न्यूमेरिकल जो भी है, एक दो क्वेश्चन मैं प्रॉपर तरीके से आपको यहाँ पे करवाऊंगा, लिखवा के दिखाऊंगा। एक दो आप करेंगे एंड बाकी को हम अच्छे से और तरीके से करके चलेंगे। <clears throat> कॉन्सेप्ट ऑफ जीएसटी के अंदर सबसे पहले सोचिए, मतलब एक, एक जनरल सा क्वेश्चन, मतलब ऐसा नहीं कि इसके पीछे कोई सेक्शन लगा हुआ है या कोई और तरीके हैं। जो आपने जीएसटी का मॉडल देखा है पहले चैप्टर के अंदर, उसमें आपको क्या समझ में आता है कि यह क्या कॉन्सेप्ट है। तो सबसे बड़ी बात यह निकल के आती है इसमें, मुझे पता है यार कि ये इस प्रकार से एक चेन चलती है इसकी, यहाँ पे आके ना, जैसे ऑडी के छल्ले होते हैं वैसे चेन चलती है। हम्म, तो इसमें लिखेंगे नंबर एक, वैल्यू एडेड टैक्स, जो सबसे बड़ी इसमें बात है। <clears throat> जीएसटी इज, अपनी लैंग्वेज चलेगी अपनी, मुझे नहीं पता, मैं मेरी बुक की लैंग्वेज ही फॉलो नहीं कर रहा हूं, नहीं कर सकता हूं, है ना, तो लैंग्वेज ऑलवेज अपनी ही रहेगी। GST is based on value added tax. It means when, it means GST paid on इनवर्ड सप्लाई बुक किया जाता है as input tax credit and GST is to be paid on outward supply by using the input <coughs> tax credit. So ultimately only net value addition liable to GST. Value added tax है ये। और क्या है ये? नंबर दो पर आइएगा और हम देखते हैं इसमें यार ये जो चलता है ये कंटिन्यूअस चलती है चेन क्रेडिट की। नंबर दो, <coughs> continuous chain of credit, GST paid on, GST paid on every inward supply booked as credit except blocked credit. By the recipient and utilize it for the payment of output GST. आगे <coughs> नंबर तीन पर आइए। जीएसटी कॉन्सेप्ट किस पर बेस्ड है? Destination principle. Destination principle. It is based on destination principle. Meaning thereby GST revenue goes to destination state और यूनियन टेरिटरी। जीएसटी कॉन्सेप्ट किस पर बेस्ड है? नंबर चार, equal treatment of <clears throat> goods and services. GST levied on goods will divided between <clears throat> central government as well as state government या UT in the ratio of one is to one and similar provision for services also. पहले जो हुआ करता था ना कि गुड्स पर एक्सक्लूसिवली मैन्युफैक्चरिंग पर सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा एंड सर्विसेज के रिस्पेक्ट में service tax exclusively central government को जाएगा, वैट एक्सक्लूसिवली स्टेट गवर्नमेंट को जाएगा। अब वैसा नहीं है, दैट इज यहाँ पर ये शेयर्ड सिस्टम पर ये आपका बेस्ड है, शेयर्ड सिस्टम। <coughs> और क्या बात हो सकती है, और किस पर बेस्ड है ये? कंटिन्यूअस चेन ऑफ क्रेडिट हो गई, डेस्टिनेशन प्रिंसिपल हो गया, इक्वल ट्रीटमेंट हो गया, वैल्यू एडेड टैक्स हो गया, ठीक है। ये इसके बेस थे जहां पर ये आपका कंसेप्ट टिका हुआ है। एंड, uh, पांचवा पॉइंट बोल देते हैं, uh, load of GST borne by end user. GST load is to be borne by end user by shifting the load with value addition from one person to another person. तो ऐसे करके आप अपना आंसर आसानी से, सावधानी से लिख सकते हैं। हालांकि इसमें कोई एक जनरल सा क्वेश्चन था और उसका आंसर हमने यहां पर अपना लिखा है मालिक, ठीक है। ये नोटिंग भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा इकट्ठी करके। <clears throat> तो आप ये भी लिखिए मेरे साथ साथ, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव है इसका, लिखना कैसे है, दैट्स इट। और लिखना जब तक नहीं आएगा जब तक आप अपने हाथ से लिखोगे नहीं। तो जो मैं लिख रहा हूं उसे भी लिखिए, इसके अलावा एक दो क्वेश्चंस आप, अ, अपने एंड पे लिखेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या लिखना है। आपका होमवर्क मैं दूंगा कि आपको ये क्वेश्चंस अपने रजिस्टर में अपना आंसर लिखिएगा, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा उसके बारे में, ठीक है जी। ओके सर जी, तो ये तो हो गई हमारी ये वाली बात। और इसमें कौन कौन से हेडिंग थे? वैल्यू एडेड टैक्स था जी, कंटिन्यूअस चेन ऑफ क्रेडिट थी, पढ़कर देखें आप, देखिएगा, मतलब GST is a value added tax levied on supply, that is manufacture or sale of goods and provision of services. तो जो यहां पर आप बात कर रहे हैं तो, अ, मैन्युफैक्चर और सेल ऑफ गुड्स, ये अपना आ गया। जैसे ये है आपके मैन्युफैक्चर और सेल ऑफ गुड्स, ये है वैल्यू एडिशन। वैल्यू एडिशन के तरीके हैं, मेथड्स हैं। कोई मैन्युफैक्चरिंग करके वैल्यू ऐड करता है, कोई गुड्स को बेचकर फर्दर वैल्यू ऐड करता है, कोई सर्विसेज देकर वैल्यू ऐड करता है। तो जो जितनी वैल्यू ऐड करता है उसे अकॉर्डिंगली यहां पर जीएसटी का पेमेंट करना होता है। Continuous chain of credit, GST offers comprehensive and continuous chain of tax credit from procurer point, procurers point up to the retailers या कंज्यूमर्स। यहां से लेके आगे तक आपकी वो जो B to B, B to B, B to B चलती रहती है, लास्ट में जाके जब बी टू सी हो जाती है तो वहां पर गवर्नमेंट को पैसा मिल जाता है और जो जितनी वैल्यू ऐड करता जा रहा है उसे यहां पर, अम, अपना उसमें ऐड होता जा रहा है tax amount. Burden borne by the final consumer, only the final consumer bears the GST charged by the last supplier in the supply chain with a set of benefit at all previous stages. क्योंकि जो पहले टैक्स लगते आ रहे हैं वो बी टू बी थी, तो उसमें जो भी टैक्स लगा उसका क्रेडिट मिल गया, सेट ऑफ हो गया, बात खत्म, न्यूट्रलाइज हो गई। फिर अगले वाले का उसमें जो वैल्यू एडिशन था वो ऐड हो गया, एंड इसी तरह से प्रक्रिया चलती रहती है। और लास्ट में जब बी टू सी होगी तो सारे के सारे वैल्यू एडिशन जुड़ने के बाद फाइनल जो लोड आएगा इकट्ठा वो मेरे एंड यूजर पे आके पड़ जाता है। कोई कास्केडिंग इफेक्ट वगैरह इसमें नहीं आएगा because continuous chain of credit इसमें काम करके चलती है।
अगला क्वेश्चन आता है, पूरे फोकस के साथ क्वेश्चंस को पढ़ें। GST is a destination based tax on consumption of goods और सर्विस और both, discuss the validity of the statement. ये क्वेश्चन लिया गया है आपका आईसीआई के स्टडी मटेरियल से। उसमें ये लिखा हुआ है कि क्या जीएसटी डेस्टिनेशन प्रिंसिपल को फॉलो करता है या नहीं करता है। तो हर क्वेश्चन का आंसर लिखूंगा तो बहुत समय लग जाएगा। अब इसको बोलते हैं, yes the statement is valid. GST destination principle को फॉलो करता है because we know very well that if goods are moving from UP to Haryana then 50% revenue goes to central government and 50% goes to Haryana government. तो जिस स्टेट या यूटी में उसका कंजम्पशन हो रहा है, टैक्स फाइनली उस स्टेट या यूटी को दिया जा रहा है। तो इस तरीके से आपका ये यहां पर डेस्टिनेशन प्रिंसिपल को फॉलो करके चलता है मालिक। ठीक है जी। आगे है describe the need for GST in India. GST के इंडिया में नीड क्यों पड़ी, and also discuss the deficiencies in the existing tax regime. Existing का मतलब जो अपना पुराना था, क्योंकि एग्जिस्टिंग वर्ड पुराने के लिए इस्तेमाल किया गया था उस समय पर, ठीक है जी, जब जीएसटी अपना आया आया था तो वैसे करके है। <clears throat> तो बता रहे हैं कि भाई पुराने सिस्टम में क्या कमियां थी। तो देखिए पहले पुराने सिस्टम में जब जीएसटी की जगह आपका, अ, एक्साइज लॉ हुआ करता था, वैट लॉ हुआ करता था, लेकिन, अ, इन दोनों के होने के बावजूद भी बड़ी सारी खामियां हमारे सिस्टम के अंदर थीं। चार हमें पता है, कास्केडिंग हुआ करता था, डबल टैक्सेशन हुआ करता था, मल्टीपल टैक्सेस हुआ करते थे, मल्टीपल टैक्सेबल इवेंट्स हुआ करती थी, आपस में टैक्स का इंटीग्रेशन नहीं था। इंटीग्रेशन ना होने के कारण ही ये क्रेडिट्स नहीं मिल पाते थे, जिनसे कास्केडिंग इफेक्ट आपका निकल के आया करता था। इंटीग्रेशन आपस में टैक्सेस का ना होने की वजह से, आपस में कोऑर्डिनेशन ना होने की वजह से ही डबल टैक्सेशन जैसी बातें उभर के सामने आ जाती थी मालिक, है ना। और जो टैक्सेस थे, मोटे-मोटे टैक्स का अलग लॉ बना हुआ है, बाकी चुन्नू मुन्नू टाइप भी अपने बने हुए थे, एंटरटेनमेंट टैक्स, एंट्री टैक्स, ये टैक्स वो टैक्स। तो इससे मल्टीपल प्रोसीजर आ रहे थे, मल्टीपल टैक्स आ रहे थे, मल्टीपल टैक्सेबल इवेंट आ रही थी। तो इस प्रकार से उसकी कमियां यहां पर आ रही थी। तो बोलता है despite the introduction of principle of taxation of value added in India, ऐसा नहीं है कि पहले वैट प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करते थे। ये वैल्यू एडेड टैक्स जो आज जीएसटी में फॉलो किया जा रहा है, ये वैल्यू एडेड टैक्स पहले था, सेंट्रल एक्साइज के अंदर भी था। सेंट्रल एक्साइज का नाम था CENVAT, central value added tax, excise duty का नाम, और जो स्टेट वैट था वो वैट है ही है। तो दोनों वैल्यू एडेड प्रिंसिपल को ही फॉलो करते थे, जो हम आज भी कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी समस्याएं थी। तो despite the introduction of principle of taxation of value added tax in India at the central level, यानी कि जो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी थी in the form of CENVAT, and at the state level in the form of state VAT, its application always remained limited.
जो कीवर्ड्स हैं वो हाईलाइटेड मिलेंगे। Always remained limited because of the following reasons. फिर भी कुछ कमियां रह गई क्या? Non inclusion of several local levies in the state VAT as luxury tax, entertainment tax, ये सब शामिल नहीं हो पाए थे पहले, पुराने की कमियां बता रहे हैं, जिस चक्कर में प्रॉपर इंटीग्रेशन ना होने की वजह से समस्याएं पैदा हो रही थी। कास्केडिंग इफेक्ट अपने आ रहे थे, डबल टैक्सेशन हो रहे थे, और वैट और सर्विस टैक्स का इंटीग्रेशन नहीं था। सर्विस टैक्स सेंट्रल लेवल पे हो गया, वैट स्टेट लेवल पे हो गया। अगर मैं सर्विस प्रोवाइडर हूं, वैट पे करके कुछ सामान लेकर आया हूं तो मुझे वैट का क्रेडिट नहीं मिलता था because my output liability is of central level. तो ये हमारी बात यहां पर आ जाएंगी। अगला क्वेश्चन भी आप देखिए कहां से, पहले देख लेना कहां से क्वेश्चन है, आईसीएआई मटेरियल से है। क्या बोलते हैं, मतलब कोई भी क्वेश्चन आपने इसमें ना बकवास नहीं मिलेगा, जो है सो है आपके सामने और कुछ भी छूटेगा भी नहीं, ये वादा है हमारा आपसे। Under GST only value addition is taxed and burden of tax is to be borne by the final consumer. क्या आप इस बात से सहमत हैं? जी हाँ, बिल्कुल सहमत हैं, क्योंकि क्या होता है कि यहां से जो अपना मैन्युफैक्चरर यहां से चेन चलती है, होलसेलर, रिटेलर, फिर एंड यूजर, ऐसे करके यहां तक पहुंचते हैं। तो हर स्टेज पर जितना वैल्यू एडिशन टैक्स हो रहा है वो हर स्टेज पर टैक्स लगाया जा रहा है और सारा इकट्ठा होकर ये एंड यूजर तक यहां पर पहुंच जाता है। ये बात हम जानते हैं, पहले से ही बात भी कर चुके हैं इसके पहले। आगे क्या लिखा है, the statement is correct, GST is a destination based tax on consumption of goods और सर्विसेज। ठीक है जी, गुड्स की कंजम्पशन पे लगाया जाता है, हाईलाइट कर रखा है destination based tax. It levied at all stages right from the manufacturer up to the final customer with the credit of tax paid at previous stage. तो वो इफेक्ट न्यूट्रलाइज होता चला जाता है और अगला वाला वैल्यू एडिशन उसमें जुड़ता चला जाता है। Resultantly only value addition is taxed and burden of tax is finally goes to final consumer. <clears throat> अगला क्वेश्चन भी आपका आईसीएआई के स्टडी मैट से है। Write a short note on the benefits of GST, या इस क्वेश्चन को ऐसे भी देख सकते हैं कि list some of the benefits that GST may accrue to the economy. जी, तो जीएसटी के बेनिफिट्स तो हम बता सकते हैं कि भाई देखो इसके आने से डबल टैक्सेशन नहीं हुआ है, खत्म हो गया, कास्ट कटिंग खत्म हो गया है, राजराम चल रहा है, चारों तरफ शांति ही शांति है। और यहाँ पर आकर आप देखेंगे इसमें कि इंटीग्रेशन प्रॉपर तरीके से हो गया है, क्रेडिट का फ्लो अच्छे से यहाँ पे हो गया है, फाइनल कंज्यूमर को भी बेनिफिट है क्योंकि डबल टैक्सेशन और कास्ट कटिंग नहीं होंगे तो ऑटोमेटिकली चीज़ें सस्ती होंगी, इन्फ्लेशन पे लगाम लगेगी, सरकार का रेवेन्यू बढ़ेगा और जो बढ़ता जा रहा है डेढ़ लाख करोड़ पहुंच जाता है ये हर महीने, जो पहले कभी एक लाख भी पूरा नहीं हो पाता था, सत्तर अस्सी हजार रुपये बढ़ जाया करता था महीने का, आज वो यहाँ तक डबल हो रहा है लगभग लगभग। ठीक है जी, तो गवर्नमेंट का रेवेन्यू बढ़ेगा तो चारों तरफ खुशहाली ही खुशहाली होगी। तो ऐसे यहाँ पर बता सकते हैं। जो मेक इन इंडिया इनिशिएटिव उसको बूस्ट मिलेगा, बिकॉज किसी भी कंट्री का अगर टैक्सेशन सिस्टम सुधरा हुआ है, अच्छा है, तो ऑब्वियस सी बात है वहां पर लोग विदेशी भी अट्रैक्ट होते हैं, आते हैं, और हमारे इंडिया के लोग भी इस प्रकार की चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व हो पाते हैं।
तो मेक इन इंडिया को भी बूस्ट मिलेगा। And creation of unified national market, यानी कि अब कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक सिंगल मार्केट बन गया है, बिकॉज टैक्स रेट सबके ऊपर समान है। Boost to make in India initiative, boost to investment, exports and employment, इन सब चीजों को यहां पर इन्होंने अपना करके दिया है। आगे list the taxes that have been subsumed in GST, तो इसके पीछे कोई सपोर्ट नहीं है, तो ये क्वेश्चन अपनी तरफ से ही बनाया हुआ है। इसकी मतलब ना तो ये आईसीआई मटेरियल से, ना आईआरटीपी, ना एमटीपी, ना पास्ट में आया हुआ है। तो एक मैंने क्या किया है कि ये सारे क्वेश्चंस के अलावा जो अलग-अलग जगहों से हैं, इसके अलावा जो आपकी थ्योरी है उस थ्योरी को हर एंगल से कवर करने का प्रयास किया है क्वेश्चन आंसर के माध्यम से। तो ये बता सकते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन हो गया जी अपना। <coughs> वो पांच टैक्सेस कौन से हैं जो अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं, वो सब जानते हैं, import duty, export duty, stamp duty, electricity duty और एंटरटेनमेंट टैक्स जो कि लोकल बॉडीज के द्वारा लगाया जाता है, स्टेट गवर्नमेंट वाला आपका आज भी है। Excise duty on alcoholic liquor and जो <clears throat> है वो आज भी अपना कंटिन्यू कर रहा है वैसे करके। तो bring out the salient features of cross utilization of ITC, तो ये अच्छे से जानते हैं, C I S, C I S, पहले इसकी बात करेंगे, फिर इसकी बात करेंगे, फिर इसकी बात करेंगे, और पहले अपने की, ये अपने के लिए इस्तेमाल होगा, बचेगा तो इसके लिए और इसके लिए किसी भी रेशो में किसी भी तरीके से। फिर जो अपना ये है ये पहले अपने के लिए इस्तेमाल होगा, बचेगा तो यहाँ आ जाएगा, फिर अपना ये जाएगा, ये पहले अपने के लिए इस्तेमाल होगा, बचेगा तो यहाँ पर आ जाएगा, और इसकी तरह आपका यू भी, यूटीजीएसटी भी ऐसे ही काम करके चलता है। क्या S G S T, C G S T का इस्तेमाल हो जाएगा? नहीं हो सकता। क्या आपका C G S T, S G S T का इस्तेमाल हो जाएगा? नहीं हो सकता। तो ये कुछ अपनी बातें यहाँ पर बता रखी हैं वैसे करके, तो ये इसका आंसर नॉर्मल तरीके से आ जाता है, कोई ज़्यादा बड़ी बात इसमें नहीं थी। What is GST? GST एक कंपनी है, सेक्शन 8 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 के तहत इसको इनकॉर्पोरेट कराया, कराया गया है। इसका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना नहीं है और ये जीएसटी पोर्टल को ओन करके चलती है। जीएस इन्फोसिस को पेमेंट करना था, इस चक्कर में इसको यहाँ पर बनाया गया था। और जो जीएसटी पोर्टल पे, चाहे आपका जीएसटी पोर्टल को रिकॉल कीजिएगा, चाहे वो पेमेंट की बात कर रहे हो, रिटर्न की बात कर रहे हो, रजिस्ट्रेशन की बात कर रहे हो, रिफंड की बात कर रहे हो, यूजर सर्विस की बात कर रहे हो, जो भी आप बात करोगे सबका सब आपको यही सारे फीचर्स प्रोवाइड करा के चलती है। इसमें फंडिंग करते हैं state government as well as central government. ठीक है जी। आगे है a dual GST has been implemented in India. ICAI के स्टडी मटेरियल से है, तो यहां आप इस क्वेश्चन का खुद से करेंगे, राइट योरसेल्फ, राइट बिना देखे, <clears throat> राइट आंसर योरसेल्फ। आपके रजिस्टर में कौन से क्वेश्चन का आंसर लिखना वो मैं आपको बता के चलूंगा, ठीक है जी। तो वैसे करके उसके बाद में <coughs> अब आपके कॉन्स्टिट्यूशन बेस्ड क्वेश्चंस यहाँ पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपके सामने आ रहा है ये आईसीआई के मटेरियल से है। क्या बोलता है? Explain with the help of examples how a particular transaction of goods and services is taxed simultaneously under CGST and SGST. तो साइमल्टेनियसली कैसे टैक्स की जाती है, तो हम जानते हैं। देखिए कुछ क्वेश्चंस के आंसर ना आपको लाइक uh, देखने के लिए मिलेंगे इस तरीके से। हमने पढ़ा था आर्टिकल नंबर 246 कैपिटल ए, उसमें लॉ बनाने की पावर वैसे ही दी गई थी। उसमें बताया गया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को लॉ बनाने की इकट्ठी पावर है, साइमल्टेनियस पावर दी गई है अगर सप्लाई आपकी इंट्रा स्टेट है तो। इंटरस्टेट सप्लाई होने पर जीएसटी का रेट भी सीजीएसटी एसजीएसटी दोनों के लिए समान रहता है, दोनों के लिए वैल्यू भी समान ही रहती है, दोनों का टाइम ऑफ सप्लाई भी समान ही होता है और संविधान भी दोनों को एक साथ टैक्स लगाने की बात कर रहा है। तो जब भी हम इंटरस्टेट सप्लाई करते हैं तो CGST as well as SGST simultaneously वहां पे चार्ज किए जाते हैं। तो ये इसका आंसर यहां पर लिखकर आ जाएगा। क्या बोलते हैं? A central government, a central GST and state GST is levied simultaneously on, on every intra-state supply of goods or service or both made by the registered person except exempted goods, ठीक है, and services as well as goods and service which are outside the purview of GST. जो जीएसटी से बाहर है, अल्कोहलिक लिकर है, शराब वगैरह जो भी अपने हैं या एग्जेम्प्टेड है, उन्हें छोड़ दीजिए भाई, उन पर लगेगा क्या। Further both are levied at the same price, दोनों के लिए वैल्यू कॉमन होती है, सेम प्राइस है ट्रांजैक्शन वैल्यू, और दोनों का रेट वगैरह भी समान ही होता है। तो यहां पर कुछ इंट्रास्टेट सप्लाई के एग्जांपल्स दिए गए हैं और साथ में सोल्यूशन भी दिया गया है। तो आप भी अपनी तरफ से कोई भी एग्जांपल लेकर बना सकते हैं कि यूपी से यूपी में माल बेचा गया है, शूज बेचे गए हैं और मान लीजिए वैल्यू ये है, जीएसटी का रेट ये है, तो कैलकुलेशन कैसे की जाएगी, ये सिद्ध करने के लिए कि हाँ दोनों सीजीएसटी एसजीएसटी इंट्रास्टेट पर इकट्ठे ही लगाए जाते हैं, वैसे करके बोल दिया जाता है। अगला क्वेश्चन भी आईसीआई मटेरियल से है, <clears throat> क्योंकि पहले चैप्टर से एग्जाम में क्वेश्चंस थोड़े कम पूछे जाते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। हाँ, स्टडी मटेरियल में क्वेश्चंस तो मैंने उनको यहाँ पे लिया है। Which are the commodities which have been kept outside the purview of GST? Examine the state of taxation of such commodities after introduction of GST. कौन-कौन से को बाहर रखा गया है और जीएसटी आने के बाद अब इनका हाल क्या है जो बाहर हैं, ठीक है। तो यहां पर आपकी बाहर रखा गया alcoholic liquor for human consumption and, uh, इसको बाहर किया गया था by way of article number 366 से। उसने कहा था कि जीएसटी को डिफाइन किया था कि जीएसटी एक गुड्स और सर्विस पर लगने वाला टैक्स है, but except alcoholic liquor for human consumption, ठीक है। एंड जो आपके 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं ये बाहर किए गए थे, अ, आर्टिकल नंबर 246 कैपिटल ए की जो एक्सप्लेनेशन है उसके, कि भाई अभी तो नहीं लगा रहे हैं लेकिन हाँ फ्यूचर में जीएसटी इस पे लगाया जा सकता है, बट अभी नहीं है। जहां तक सवाल है कि एज ऑफ नाउ इनका ट्रीटमेंट क्या हो रहा है, तो अल्कोहलिक लिकर के ऊपर लगाई जाती है आज स्टेट एक्साइज ड्यूटी एंड, uh, जो अपना, अ, 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट है उन पर भी स्टेट एक्साइज ड्यूटी और वैट की बात वहां करी जाती है। तो ये लिखा हुआ है आर्टिकल 366 ने बोला है कि जो शराब है वो शराब बाहर रहेगी, जीएसटी की परिभाषा में शराब नहीं आती। अब देख सकते हैं कि आंसर कितने फाइन तरीके से लिखे हुए हैं। Further explanation of article 246 capital A ने बोला था कि 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो आपके natural gas, aviation turbine fuel, ये इन अभी बाहर रखे गए हैं, जब जरूरत पड़ेगी तो इन्हें हम बुला लेंगे, वैसे करके बोल दिया जाता है। और जो ये, अ, पहले आपके ये जो आपके ये जो बाहर हैं इनका ट्रीटमेंट क्या है, वही CST, वैट या सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी, उसके दायरे में अपने ये आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन भी आईसीआई मटेरियल से है, where from the power to levy GST is derived, कहां से ये पावर निकल कर आई है। या क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता है, discuss article 246 capital A which grants the power to make laws. तो इसमें लिखा हुआ है कि इंटरस्टेट सप्लाई करने पर साइमल्टेनियस पावर है सेंट्रल गवर्नमेंट की और स्टेट गवर्नमेंट की। एंड अगर हम बात करें, अ, इंटरस्टेट सप्लाई की तो वहां पर एक्सक्लूसिव पावर है सेंट्रल गवर्नमेंट की टू मेक लॉस, तो वाली बात अपने यहां लिखी हुई है। और आर्टिकल 246 कैपिटल ए के अंदर एक और बात लिखी हुई है कि 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट के ऊपर जीएसटी अभी नहीं, आगे यानी कि भविष्य में लगाया जाएगा। तो ये तीनों एलिमेंट अपने यहां आ जाते हैं। पहला एलिमेंट ये आ गया इंट्रा वाला, पार्लियामेंट यानी कि इंटरस्टेट एक्सक्लूसिव पावर की बात यहां पर हो गई, और 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट एक्सप्लेनेशन आपकी यहां पर ये आ जाते हैं। ठीक, जितना कंटेंट चाहिए उतना ही लिखा है, एक एक लाइन एक एक शब्द को बड़े ध्यान से देखकर लिखा गया है। 4 महीने का कंटिन्यूस एफर्ट्स इस पे लगा के क्वेश्चन आंसर की बुक पर। अगला क्वेश्चन है, discuss, uh, article 246 capital A of the constitution of India. ये आपका 2 नंबर का क्वेश्चन आ गया जनवरी 2021 में। आंसर तो वही है जो पहले था, लेकिन ये यहां से अचानक से आ गया। तो ऐसा नहीं कि इस चैप्टर में से आ ही नहीं सकता, आ सकता है। अब कौन से अटेम्प्ट में पूछ लिया जाए अब ये तो हमें नहीं पता। तो जो जो पॉसिबल क्वेश्चन से इंस्टीट्यूट के मुताबिक या हमारे मुताबिक बन सकते हैं वो सब आपके क्वेश्चन आंसर बुक के अंदर होंगे। मुझे ऐसा लगता है कि आपके इस क्वेश्चन आंसर की बुक से बाहर पेपर नहीं जाएगा। <clears throat> अगला पॉइंट आता है यहां पे निकल के मालिक, uh, who are the members of G. अच्छा, ये नवंबर 20 में 5 नंबर का आया हुआ क्वेश्चन है और <coughs> नवंबर 19 में भी ऐसा क्वेश्चन आया मिलता जुलता, क्या बात है, 5 नंबर का। Who are the members of GST council, enumerate any two recommendations that can be made by the GST council. दो बातें पूछी गई हैं कि इसमें मेंबर कौन-कौन होते हैं। देखिए, एक होते हैं इसमें चेयरपर्सन जो कि यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, दूसरे होते हैं इसमें जो union minister of state in charge of revenue और फाइनेंस हैं, Shri Pankaj Chaudhary ji. As of now Shri Pankaj Chaudhary ji ये इस, इस स्टेज पर आते हैं, वो यहां पर आ जाएंगे। और उसके बाद जो अपने स्टेट्स हैं उनके जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं या उनके डिप्टी सीएम हैं वो इसके मेंबर यहां पर आकर बन जाते हैं। चैप्टर पढ़ाते समय मैंने आपको जीएसटी पोर्टल से भी दिखाया था। तो इस प्रकार से 31 आपके वो हो गए, दो ये हो गए, 33 मेंबर आपके, 33 लोग कुल मिलाकर जीएसटी काउंसिल का हिस्सा बनते हैं।
जहां तक सवाल है रिकमेंडेशन का, तो ये किन किन चीजों के लिए रिकमेंडेशन दे सकते हैं? मैं कहता हूं हर चीज के लिए रिकमेंडेशन दे सकते हैं। कौन से गुड्स पर जीएसटी आएगा, कौन से पे नहीं आएगा, कौन से सर्विस पे आएगा, कौन से पे नहीं आएगा, एग्जम्पशंस क्या रहेंगी क्या नहीं रहेंगी, क्योंकि each and everything decided by the GST council. सब कुछ, रेट क्या रहेंगे, वैल्यूएशन सिस्टम्स क्या रहेंगे, कैसे बंटवारे होंगे, सब कुछ इन्हीं के द्वारा डिसाइड किया जा सकता है। बाबा की बूटी में जितने भी हेडिंग हैं सारे के सारे इन्हीं के द्वारा बनाए जाते हैं, वैसे करके मालिक बात बोल दी जाती है। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या रहेगी, 10 लाख 20 लाख वाली, सब कुछ ही डिसाइड करके चलते हैं। तो बोलते हैं यहां पर आकर <coughs> recommendations that can be made by GST Council are as under: tax, cess, surcharge levied by the union, the state and local bodies which may be subsumed in, कौन कौन से सबस्यूम्ड होंगी वो सब इन्होंने डिसाइड किया। गुड्स और सर्विसेज कौन कौन से जीएसटी के दायरे में आएंगे, कौन कौन से एग्जेम्प्ट रहेंगे, वो सब इन्होंने डिसाइड किया। मॉडल जीएसटी, जो शुरुआती जो जीएसटी बनाया गया था कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, जीएसटी दिखेगा कैसे, वो सब इन्होंने तैयार किया। थ्रेशोल्ड लिमिट 10 लाख 20 लाख 40 लाख वो ये डिसाइड करते हैं। रेट ये बताते हैं। कुछ एक स्पेशल रेट्स जैसे कि आपके लाइक <coughs> आ जाते हैं गोल्ड सिल्वर एटसेट्रा पे आ जाते हैं, या फिर नेचुरल क्लेमिटीज डिजास्टर के दौरान भी कुछ स्पेसिफिक पीरियड के लिए स्पेशल ऑर्डर वगैरह जो इश्यू किए जाते हैं वो सब इन्हीं की सहमति से होता है। स्पेशल कैटेगरी स्टेट कौन कौन से रहेंगे वो ये बता के चलते हैं, जैसे नॉर्मली नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये सब वही डिसाइड करके चलते हैं। Date on which GST is to be levied on petroleum, crude petroleum, वो भी यही बता के चलेंगे। यानी कि जीएसटी के अंदर इतनी सी भी हरकत होती है वो सब यही बता के चलते हैं। तो आप, मैंने कई सारे यहां पर दिए हैं, आपसे पूछा गया था कितना, दो रिकमेंडेशन पूछी थी, कितनी पूछी थी साहब, टू रिकमेंडेशन। तो आप कोई से दो यहां पर बता सकते हो, पांच बताओगे तब भी आपको वही फल मिलेगा जो दो बताने पर मिलेगा, क्योंकि उसने पूछा ही आपसे दो है। ठीक, तो <coughs> सोर्स लिखने से आपको काफी कंफर्ट रहता होगा, ऐसा मुझे लगता है कि क्वेश्चन पिक कहां से किया गया है। अगला क्वेश्चन जनवरी 2021 में आया है 4 नंबर का, और ये आपका इस दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है जो कि सी इंस्टीट्यूट के मटेरियल में आपका दिया हुआ है। आप देख रहे हैं कंपाइलेशन, देख रहा विनोद? <laughs> Why was there a need for making constitutional amendment for introduction of GST? मतलब जीएसटी लाने के लिए संविधान को अमेंड क्यों किया गया। आगे है discuss significant provisions of constitution amendment act 2016, वो बताइए। ये तो पूछा गया एग्जाम में, आईसीआई में ये इस तरह से भी दे रखा है, why the need to amend the constitution of India before introducing the GST, यानी कि सेम क्वेश्चन है ये। तो पहले आईसीआई मेटल में पहले से ही था और ये आईसीआई मेटल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। <coughs> देखिए, अमेंड करने की जरूरत इसलिए पड़ी बिकॉज जो पहले स्ट्रक्चर था वो एक्सक्लूसिविटी पर बेस्ड था। सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी के लिए exclusive power to central government थी, ऐसे ही सर्विस टैक्स के लिए और वैट के लिए थी और अपने स्टेट गवर्नमेंट को। बट हमें यहां पर शेयर्ड मॉडल चाहिए था, तो इसके लिए हमारे पास कोई प्रोविजन ऑलरेडी लॉ के अंदर नहीं दे रखा था। जो एंट्री नंबर 246 थी उसके अपने जो लिस्ट बनती थी उनमें कहीं भी जीएसटी की जगह नहीं दे रखी थी। तो हमने आर्टिकल नंबर 246 कैपिटल ए, आर्टिकल 269 कैपिटल ए, 366 जिसमें हम डेफिनेशंस को अमेंड किया, एंड आर्टिकल 279 कैपिटल जीएसटी काउंसिल, ये सब हमें इंट्रोड्यूस करने पड़े ताकि हम जीएसटी को अच्छे तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से इंडिया में ला सकें। तो ये यहां पर निकल के आया। <clears throat> क्या लिखा है? There was a need for making, ये जो, ये जो लैंग्वेज है ना, it is ICI material based language. <clears throat> There was a need for making constitutional amendment for introduction of GST so as to enable integration of the central excise duty, additional duties, state VAT and all other specific taxes. उनको हमें इंटीग्रेट करना था, इकट्ठे करना था, जीएसटी में समाहित करना था, इसलिए हमें एक्ट को अमेंड करना पड़ा। द सिग्निफिकेंट प्रोविजंस क्या क्या थे इसके अंदर? यहां पर कॉन्करेंट पावर ऑन पार्लियामेंट ये दी गई, <clears throat> पावर दी गई कि भाई आईजीएसटी में एक्सक्लूसिव पावर सेंट्रल गवर्नमेंट की है और सीजीएसटी एसजीएसटी के लिए साइमल्टेनियस पावर यहां पर दी गई है। तो levy of IGST on interstate transaction ये बता दिया। यहां पर यह भी बताया गया है, अब क्या कर रहे हैं ये, ये कर रहे हैं कि आपके आर्टिकल थे ना 246 कैपिटल ए, 269 कैपिटल ए, 366 और 279 कैपिटल, इन चारों आर्टिकल्स में से दो दो तीन तीन बातें आप लिख दीजिए, आपके क्वेश्चन का आंसर पूरा हो जाएगा। वही तो पूछ रहा कि चेंजेस क्या क्या आए थे। <coughs> तो 246 में तीन बातें थी, इंट्रा में कौन बनाएगा लॉ, इंटर में कौन बनाएगा, और पांच पेट्रोलियम प्रोडक्ट कब से आएंगे, मतलब जब से जीएसटी काउंसिल चाहेगी। इसमें 269 कैपिटल ए में बताया गया था कि जो भी आईजीएसटी लग रहा है ये आधा आधा बटेगा सेंटर और स्टेट के बीच में। इसमें यह भी बताया गया था कि ऑल इंपोर्ट की जो आपकी ट्रांजैक्शंस होंगी उनको भी हम इंटर स्टेट ही बुलाकर चलेंगे। इसमें यह भी बताया गया था कि जो आईजीएसटी का पैसा है वो कंसोलिडेट फंड ऑफ इंडिया में नहीं जाएगा, बल्कि उसमें सिर्फ उतना रेवेन्यू जाएगा जितना कि आईजीएसटी में सीजीएसटी कंपोनेंट है। CGST component consolidate fund of India में जाएगा, जो घूमकर वापस स्टेट के बीच में बढ़ता है 42%, जो मैंने आपको बताया था ड्यूरिंग द डिस्कशन। एंड वैसे करके यहां पर बात करेंगे जी। आर्टिकल 279 कैपिटल ए से संबंधित दो तीन लाइन आप उठा सकते हैं, तो ये सारी बात आपके कंटेंट में आ जाती है कि these are the major changes in the constitution. Principle for determining place of supply, हाँ एक और बात लिखी हुई है इसी आर्टिकल में लिखा हुआ है कि भाई जो प्लेस ऑफ सप्लाई के प्रोविजंस हैं उन्हें एक्सक्लूसिवली सेंट्रल गवर्नमेंट ही तैयार करके चलेगी। इसी के चलते हमारे पास सेक्शन 7 से लेकर 14 तक आते हैं आईजीएसटी एक्ट के, एक्सक्लूसिव पावर है गवर्नमेंट को।
वो आर्टिकल ने बताया है, वो यहाँ पर अमेंड, संविधान को अमेंड करके लिखा गया था। GST will be levied on all supplies except alcoholic liquor for human consumption. ये लाइन हमने पिक की आर्टिकल 246 कैपिटल ए से। थोड़ी स्मार्ट वर्किंग करनी चाहिए, ना कि इन हेडिंग को रटने की बजाय हमें पता होना चाहिए कि यार ये यहाँ से उठाया गया, ये तो चेंजेस थे संविधान के। मतलब ये चैप्टर का सोल्यूशन क्या है, मतलब इस क्वेश्चन का सोल्यूशन लाइक पूरे चैप्टर की समरी, जो CONSTITUTION वाला छोटा सा चैप्टर है उसकी पूरी समरी यहाँ पर अपनी आ जाएगी। कौन कौन बाहर है वो बता दिया, <clears throat> और टोबैको के संबंध में बात कर ली हमने यहाँ पर आकर कि टोबैको पर अभी पुराना भी लगेगा और नया भी चलेगा। प्रेसिडेंट को पावर होगी यहाँ पर <clears throat> जीएसटी काउंसिल सेटअप करने की, काउंसिल के अंदर कौन-कौन लोग होंगे, उसके फंक्शंस क्या-क्या होंगे, तो वो सारी बात आपकी यहाँ पर आ जाती है मेरे बच्चा, ठीक है जी। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है आपका, discuss article number <clears throat> 269 capital A pertaining to levy and collection of GST on inter. तो आर्टिकल इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो <clears throat> इस पहले चैप्टर के अंदर आप देख रहे हैं कि straight forward pure theory questions हैं, और जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन या केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो एप्लीकेशन बेस्ड होते हैं। तो थ्योरी क्वेश्चन में तो स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर वही लिखा जाना जो आएगा अपना, बस बाकी कुछ नहीं। तो आर्टिकल 216 कैपिटल ए ने बोला, अभी मैंने डिस्कस किया कि तीन एलिमेंट है कि 50-50 बटेगा, इंपोर्ट वाली ट्रांजैक्शन को भी इंटरस्टेट बोला जाएगा, एंड, uh, जो आईजीएसटी है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के अंदर नहीं जाएगा, बल्कि उसमें से जो सीजीएसटी कंपोनेंट होता है सिर्फ वही जाएगा। तीनों एलिमेंट बड़ी शिद्दत के साथ यह आपके ये लिखे हुए हैं ऐसे करके मेरे बच्चा। <coughs> सॉरी, कहता है आर्टिकल 2 पढ़कर देख लीजिए, मैं बोलने के साथ साथ रीड भी कराऊँगा आपको ताकि आपको काम पूरा हो जाए, वरना आपको रीड करना पड़ेगा। 269 capital A, the constitution stipulate that GST goods and service tax on supplies in the course of interstate trade commerce shall be levied and collected by the government of India, and such tax shall be apportioned between the union and the state. And central government, state government में बढ़ जाएगा, and as the manner provided by the parliament by law and recommendation of the council. ठीक है जी, आगे बोलते हैं कि आप हाईलाइटेड पोर्शन को देखेंगे तो पता लग जाएगा क्या लिखा है। Import into the territory of India shall be deemed to be the supply of goods or services or both in the course of interstate trade or commerce. Import जो कर रहे हो उसे भी आपका इंटरस्टेट ही यहाँ पर बुलाया जाएगा। तो जो amount so apportioned to the state है shall not form part of consolidated fund of India, बल्कि उसमें से सीजीएसटी कंपोनेंट वाला ही ऊपर जाएगा। एंड आगे बोलते हैं कि पार्लियामेंट को पावर है प्लेस ऑफ सप्लाई के प्रिंसिपल्स डिसाइड करने के, एक्सक्लूसिव पावर यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को दी गई है, क्योंकि अगर ये पावर स्टेट को दे दी जाती तो यहाँ पे सर फूट जाते और कुछ भी नहीं हो पाता। इस तरह से आपका ये पहला चैप्टर यहाँ पर आकर कंप्लीट हो जाता है। आप मुझे जरूर बताएँगे आपको कैसा लगा। ठीक है जी, thank you so much, wish you all the very best. मिलता हूँ आपसे अगले लेक्चर में। बाय, जय हिंद, जय भारत।